Hello friends, welcome to Zaika with Farhat. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ चिकन मकारोनी की रेसिपी। बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये, और ख़ासकर बच्चों की तो ये बहुत फेवरेट होती है। तो चलिए आइए हम बनाना शुरू करते हैं। चिकन मकारोनी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। यहाँ मैंने लिया है 200 ग्राम चिकन और इस तरह से क्यूब्स में इसे कट कर लिया है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक, 1/4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। 2 छोटे चम्मच इसमें हम डाल देंगे कॉर्नफ्लावर, आधा चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, 1 चम्मच सोया सॉस। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे हम रख देंगे आधे घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। मैंने यहाँ लिया है 3 ग्लास पानी। ये बहुत अच्छे से बॉयल हो रहा है। इसमें हम ऐड कर देंगे अपना मैक्रोनी। ये 1.5 कप मैक्रोनी मैंने ये लिया है। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच ऑयल। बॉयल कर लेंगे इसे अच्छे से। ये देखिए हमारा मैक्रोनी बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका है, ये देखिए। और इसे हम स्ट्रेन कर लेते हैं और एक प्लेट में अच्छे से फैला लेते हैं ताकि ये आपस में चिपके ना। कढ़ाई में हम डालेंगे 2 छोटे चम्मच ऑयल। इसमें ऐड कर देंगे हम अपना चिकन। चिकन को हम कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पे जब तक कि हमारा चिकन अच्छे से गल ना जाए। हमारा चिकन बहुत अच्छे से गल चुका है, ये देखिए। 7 से 8 मिनट लगे हैं मुझे इसे कुक करने में। निकाल लेते हैं इसे साइड में। यहाँ मैंने लिया है कढ़ाई में 2 चम्मच ऑयल। ये अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हम ऐड कर देंगे 1 चम्मच कटा हुआ लहसुन, अदरक 1 चम्मच, हरी मिर्च 1 चम्मच। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपना प्याज। 1 कप प्याज है कटा हुआ। प्याज को हम 1 से 2 मिनट के लिए भूनेंगे हाई फ्लेम पर। प्याज अच्छे से भून चुका है। इसमें हम ऐड कर देंगे शिमला मिर्च। 1 मीडियम साइज का शिमला मिर्च है ये। फाइनली चॉप्ड गाजर, आधा कप गाजर मैंने यहाँ लिया है, और एक बड़ा टमाटर इस तरह से फाइनली चॉप्ड। मिक्स करेंगे इसे। हम ऐड कर देंगे आधा चम्मच नमक। नमक आप ध्यान से डालें क्योंकि चिकन और मैक्रोनी में भी नमक हमने ऐड किया था। 1/4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसे अब हम तब तक भूनेंगे जब तक हमारा टमाटर अच्छे से गल नहीं जाता। टमाटर हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है। इसमें अब हम ऐड कर देंगे 1 चम्मच सोया सॉस, 2 चम्मच इसमें हम ऐड कर देंगे टोमेटो केचप। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे 1 चम्मच ये शेजवान चटनी। अगर आपके पास शेजवान चटनी ना हो तो आप इसकी जगह रेड चिली सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से और 1 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भुनेंगे। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे हम चिकन अपना फ्राई किया हुआ और वापस से इसे हम 1 मिनट के लिए भूनेंगे। ये अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपना बॉईल किया हुआ मैक्रोनी और ये कटा हुआ हरा धनिया। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से।
हमारा मैक्रोनी बिल्कुल तैयार हो चुका है। इस स्टेज पे आप नमक अपना टेस्ट कर लें, अगर आपको नमक कम लगे तो आप ऐड कर सकते हैं। साथ में ही आप सॉस भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको सॉस और ज़्यादा पसंद हो तो। गैस हम ऑफ़ कर लेते हैं इसे प्लेट आउट। तो लीजिए, बनकर तैयार है हमारा चिकन मैक्रोनी इंडियन स्टाइल में। इसे आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।